nagpur शहर में नशीले पदार्थों के फेरी वालों और अवैध तंबाकू के फेरी वालों के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए nagpur शहर के पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने शहर के प्रत्येक पुलिस स्टेशन में एक नारकॉप्स स्क्वाड का गठन किया है। किसी भी शैक्षणिक संस्थान के 100 मीटर के दायरे में सिगरेट और तंबाकू उत्पाद इसे बेचना, उपभोग करना और गैर कानूनी है। इस संबंध में वाड़ी पुलिस स्टेशन के नारकॉप्स पथक ने पिछले डेढ़ महीने में कोटपा एक्ट के तहत कुल सत्तानवे कार्रवाई की है। साथ ही एनडीपीएस एक्ट के तहत आठ कार्रवाई भी अंजाम दी। वैसे ही बुधवार 12 जुलाई को शैक्षणिक संस्थान के 100 मीटर के दायरे में तंबाकू उत्पाद बेचने वाले पान टपरियों के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए वाड़ी नगर परिषद के अतिक्रमण विभाग से संपर्क किया गया और संयुक्त रूप से वाड़ी क्षेत्र में कुल सात पान टपरियों को बंद करा दिया गया। ये कार्रवाई पुलिस उपायुक्त अनुराग जैन, पीआई प्रदीप रायनवार के मार्गदर्शन में वाड़ी पुलिस स्टेशन के उपनिरीक्षक महेश घोड़के, उपनिरीक्षक विजेंद्र नाचन, पीसी दीपक जाधव, तुकाराम हाके, वाड़ी नगर परिषद निरीक्षक धनंजय गौतमारे, सुषमा भालेकर, मुकेश माहोते और स्टाफ ने की है। INBCN news के लिए वाड़ी से संवाददाता की रिपोर्ट।